Hello friends, welcome back to CG job education. साथियों, बड़ी अपडेट हम इस वीडियो के माध्यम से बताने वाले हैं। जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि जो भी नोटिफिकेशन हम अपने चैनल के माध्यम से दें आप तक पहुंच सके। देखिए, आईटीआई में होगी शिक्षकों की भर्ती। जी हाँ साथियों, आईटीआई में प्रशिक्षण अधिकारी के 400 पदों पर होने वाली है बड़ी भर्ती, जिसका ऐलान भूपेश बघेल जी ने कर दिया है। बड़ा फैसला भूपेश बघेल ने कर दिया है। आपको ये जो नोटिफिकेशन है वो भी दिखेगा, देख सकते हैं। छत्तीसगढ़ शासन कौशल विकास तकनीकी शिक्षा एवं रोजगार विभाग महान मंत्रालय, इसमें 10 जनवरी 2023 का नोटिफिकेशन है। इस वीडियो में हम सभी चीज़ें आपको बताने वाले हैं, चाहे बात करें हम योग्यता की, बात करें हम वेतनमान की, हर वो चीज़ आपको बताने वाले हैं। तो देखिए, 400 पदों पर आईटीआई में प्रशिक्षण अधिकारी की भर्ती होना है। आप देख पाएंगे यहाँ प्रशिक्षण संस्थाओं में प्रशिक्षण अधिकारियों के रिक्त पदों को भरने के संबंध में। और ये जो रिक्त पद है साथियों, वो है लगभग हमारे प्रदेश में हम बात करें तो 1411 पद खाली है, लेकिन इसको चरणबद्ध तरीके से भर्ती कराने का सुझाव दिया है, इसीलिए 400 पद पर ये जो भर्ती है वो होने वाली है। ठीक है, तो 400 पदों पर भर्ती परीक्षा आयोजित होना है। अब इनके लिए क्या योग्यता होगी, क्या क्वालिफिकेशन होगा, कितना वेतनमान होगा, तमाम चीज़ें हम इस पर चर्चा करेंगे। देखिए, चूंकि ये जो नोटिफिकेशन है साथियों मध्य प्रदेश का है, लेकिन जो हमारा सिलेबस है, ठीक है, जो योग्यता है वो वही रहती है, इसलिए हम उन्हीं पर चर्चा करेंगे, अर्थात योग्यताओं पर चर्चा करेंगे। चूंकि आप सभी जान रहे हैं साथियों कि जो आईटीआई में training officer जिसे बोलते हैं, शिक्षक नहीं बोलते आईटीआई के पद को, ठीक है, तो training officer के पद के लिए आप सभी <clears throat> जानते हैं। बात करें साथियों हम इसके लिए सिलेबस की, ठीक है, अगर हम इनकी सिलेबस की बात करें, देख पाएंगे आपको सिलेबस यहाँ दिख रहा है। पाठ्यक्रम सभी पदों के लिए ट्रेड से संबंधित पाठ्यक्रम के 75 जो वस्तुनिष्ठ प्रश्न एवं कक्षा 10वीं स्तर के जो अन्य विषय हैं, ठीक है, 25 प्रश्न वस्तुनिष्ठ। चूंकि यदि इसका जो एग्जाम है व्यापम लेगा साथियों, तो 150 मार्क्स में आपका आधा से भी अधिक जो नंबर है ट्रेड का रहेगा। ठीक है, आपका जो जिस ब्रांच के लिए, जिस ट्रेड के लिए आप आईटीआई के शिक्षण प्रशिक्षण अधिकारी के पद के लिए आवेदन कर रहे हैं, उसी से जुड़ा प्रश्न आपसे पूछे जाएंगे। जैसे विज्ञान एवं गणित के प्रश्न रहेंगे, सामाजिक सामान्य ज्ञान के रहेंगे, तकनीकी इसमें तार्किक ज्ञान के रहेंगे और बेसिक कंप्यूटर नॉलेज के रहेंगे। इसके अलावा आपका जो तकनीकी सब्जेक्ट है, अर्थात मान लीजिए आपने इलेक्ट्रिशियन में किया है तो इलेक्ट्रिशियन का क्वेश्चन आएगा, आपने मैकेनिकल ब्रांच से किया है तो मैकेनिकल ब्रांच का क्वेश्चन आएगा। ठीक है, इस तरह से आपका जो सिलेबस है वो रहेगा। हमारे प्रदेश की हम बात कर रहे हैं, छत्तीसगढ़ की हम बात कर रहे हैं, ठीक है। अभी जब हम इसकी बात करते हैं तो अलग-अलग आप देख सकते हैं, चूंकि इसमें प्रशिक्षण अधिकारी, electronics, diesel mechanic, refrigerator, draftsman mechanic, draftsman civil, electrician, fitter, drawing सभी के लिए अलग-अलग योग्यता रखी गई है, ठीक है साथियों। मगर हम जब बात कर रहे हैं इसकी योग्यताओं की, ठीक है, तो आप पूरे जो डिटेल से इसकी जो योग्यता को नीचे देख पाएंगे, देख सकते हैं। पहले तो वेतनमान की हम बात कर लें, बत्तीस हजार आठ सौ से एक लाख तीन हजार छह सौ वेतनमान है, ठीक है। तो बेसिक जो भी रहेगा आएगा तो पता चलेगा। अब शैक्षणिक योग्यता क्या, हाई स्कूल या पुराने ग्यारहवीं कक्षा उत्तीर्ण होना चाहिए पहली, ठीक है। साथ ही साथ एनसीवीटी से या एससीवीटी, ठीक है, एनसीवीटी अर्थात केंद्र से मान्यता प्राप्त हो या एससीवीटी अर्थात राज्य से मान्यता प्राप्त हो, ठीक है। अर्थात दोनों में कोई भी यदि से मान्यता प्राप्त है तो वे आवेदन करने के लिए पात्र हैं, ठीक है साथियों। या आपके पास एक अथवा में है, यदि आपने आईटीआई नहीं किया है तो आपके पास इंजीनियरिंग की डिग्री होना चाहिए या इंजीनियरिंग का डिप्लोमा होना चाहिए। आप देख सकते हैं यहां पर यदि आपने इंजीनियरिंग में उपाधि लिया है, ठीक है, स्नातक की उपाधि है, यदि संबंधित विषय में इंजीनियरिंग किया है, स्नातक है या पॉलिटेक्निक डिप्लोमा है, तो भी आप आवेदन कर सकते हैं। तो ये तीन चीजें हैं जो कि इंपॉर्टेंट है, ठीक है साथियों। तो डिग्री या डिप्लोमा दोनों अवेलेबल है इसमें, इस पद के लिए। तो जो भी साथी आईटीआई पास हैं, जो भी साथी आईटीआई पास हैं या बी या बीटेक की परीक्षा उत्तीर्ण है, ठीक है, या यदि आपने पॉली भी किया हुआ है तो आप इन पदों के लिए आवेदन करने हेतु पात्र हैं साथियों। और जल्दी से आवेदन करेंगे, जैसे ही वैकेंसी आएगी, उस जब हम नोटिफिकेशन आएगा तो अपने चैनल के माध्यम से फिर प्रोवाइड कराएंगे। जो कंप्लीट नोटिफिकेशन है हमारे चैनल से सभी चीजें आपको सबसे पहले मिलती है, तो हमारे चैनल से जुड़े रहें। जो भी साथी हैं जो संबंधित योग्यता रखते हैं उनके लिए बहुत बढ़िया अवसर आने वाले समय में आने वाला है। इस वीडियो में बस इतना ही चर्चा करेंगे साथियों, अगले वीडियो में फिर चर्चा करेंगे शिक्षाप्रद अपडेट के साथ। जय हिंद।